हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं पिज्ज़ा। आपको देख के ही समझ में आ गया होगा कि आज बहुत अच्छी और बच्चों की पसंद की रेसिपी बनने वाली है, जिसको बनाने के लिए ना ही हमें ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है और ना ही ओवन की ज़रूरत है। हम इसे पैन में बनाएँगे, जो अपम पैन होता है ना, उसमें बनाएँगे। तो चलिए देखते हैं कि आज की रेसिपी के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो इसके लिए पहले हम आटा लगा के तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर 1 कप आटा लिया है, पहले इसे अच्छी तरीके से छान लेंगे और इसी के साथ 1 कप और लेते हैं। मैंने यहाँ पे 2 cup maida लिया है, आप चाहे तो आटा भी ले सकते हैं। और इसे मैंने छाना नहीं था इसलिए मैंने छान के लिया है। अब आटा या मैदा जो भी ले आप छान के ले। अब इसमें डालेंगे नमक एक छोटी चम्मच और सोडा। तो ये baking soda है, बेकिंग पाउडर नहीं है, baking soda है आधी छोटी चम्मच। और इसी के साथ हम डालेंगे दही। तो मैंने यहाँ पे 2 बड़े चम्मच दही लिया है और इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, डाल के आटा लगा के तैयार करेंगे। जैसे रोटी का हम आटा लगाते हैं उस तरीके से हमें सॉफ्ट आटा लगा के तैयार करना है। तो पानी थोड़ा-थोड़ा ही डालें। और यहाँ पर मैंने जो मैदा यूज किया है, आप इसकी जगह आटा यूज कर सकते हैं या फिर आटा और सूजी मिला के यूज कर सकते हैं, बेसन सूजी आटा मिक्स करके भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप जो आपको अच्छा लगे आप यूज कर सकते हैं। तो देखिए मैंने आटा लगा के तैयार कर लिया। अब इसे ढक के रख देते हैं साइड में। अब हम पिज़्ज़ा की टॉपिंग तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है, प्याज को बारीक कट करके लिया है, एक टमाटर है, आधा शिमला मिर्च मैंने बारीक कट करके लिया है और यहाँ पर बॉयल किया हुआ 2 चम्मच स्वीट कॉर्न। तो यहाँ पर टॉपिंग अपनी पसंद के अनुसार आपको जैसा पसंद हो आप ले सकते हैं, जो सब्जियाँ पसंद हो आप ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे pizza mix, जो पिज़्ज़ा के ऊपर मसाले आते हैं डालने के लिए वो मैंने डाला है आधी छोटी चम्मच। और इसी के साथ हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच chilli flakes. आपके पास अगर ये सब नहीं है तो आप चाट मसाला, नमक और काली मिर्च कूट के आप डाल सकते हैं, इन सब चीज़ों से भी बना सकते हैं। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। और यहाँ पर मैंने आधी छोटी चम्मच जो pizza sauce होता है, जो ब्रेड के ऊपर लगाने के लिए आता है, वो लिया है मैंने। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप शेजवान सॉस ले सकते हैं या फिर टमाटो केचप सिर्फ लेके भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच tomato sauce डाला है और 2 क्यूब चीज़ के मैंने कद्दूकस करके डाले हैं। अब इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करना है और ये हमारी टॉपिंग बन के तैयार हो गई है। तो यहाँ पर आप टॉपिंग कुछ भी चेंज कर सकते हैं, इसमें पनीर भी डाल सकते हैं, आपको जो पसंद हो आप पनीर, मशरूम, सोयाबीन जो आपको पसंद हो आप डाल सकते हैं यहाँ पर। तो चलिए आटा भी तैयार है, टॉपिंग भी तैयार है और इसकी हम रोटी बेल लेते हैं और पिज़्ज़ा बनाते हैं। तो आटे को थोड़ा सा मसल के चिकना कर लें और उसके बाद आप इसे रोटी, मोटी रोटी बेल लें। फिर हम उसके बाद इसे कट करेंगे।
तो इस तरीके से हम बड़ी सी लोई तोड़ लेते हैं और इसे हमें बेलना है तो थोड़ा सूखा आटा लगा के इसे बेलेंगे, क्योंकि तेल लगा के आप बेल सकते हैं, लेकिन तेल लगाने के बाद वो ज़्यादा फैलता नहीं है, उसमें ज़्यादा काफ़ी मेहनत लगता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा सूखा मैदा ले ले और इसे बेल ले। बेलने के लिए आप थोड़ा मोटा ही बेले, पतला ना बेले। जैसे हम रोटी पराठा बनाते हैं उससे थोड़ा सा मोटा बेलेंगे, पतला नहीं बेलेंगे, क्योंकि ये मैदा है और ये अगर ज़्यादा पतला बेलेंगे तो पापड़ की तरह हो जाएगा, फिर हमारा पिज़्ज़ा अच्छा नहीं बनेगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इतना मोटा इसे बेल लिया है। अब इसे कट करना है तो इस तरीके से कटोरी ले और जो, जो जैसी पसंद की आपकी साइज़ हो, जैसे आपको जितना बड़ा पिज़्ज़ा बनाना है, आपके पास जितना बड़ा अपम पैन है उतना बड़ा आप कट कर ले कटोरी से। तो मैंने यहाँ पर, मेरे पास जो अपम पैन है मैं आपको दिखा रही हूँ, उस हिसाब से मैंने इसे कट किया है। आपके पास जिस जैसा हो आप उस हिसाब से इसे कट कर रहे हैं, क्योंकि सारे अपम पैन थोड़े बड़े कोई छोटे होते हैं, तो मेरे पास ये छोटा वाला है और देख सकते हैं आप। तो इसी हिसाब से मैंने कट किया है इसे। आप बड़ी, अगर आपको बड़ा है तो थोड़ा बड़ी कटोरी से कट कर सकते हैं, या फिर छोटी छोटी पूरियाँ बना के भी आप इसमें रख सकते हैं। तो थोड़ा सा मोटा ही बेलें और इस बात का ध्यान रखें पतला बिल्कुल भी ना बेले, थोड़ा मोटा ही बेले। अब हम क्या करेंगे, पैन में butter लगा लेंगे। अगर आप, मैं यहाँ पर butter यूज कर रही हूँ, अगर आपके पास butter नहीं है तो आप घी यूज कीजिए, अगर घी नहीं है तो आप तेल यूज कीजिए। सिर्फ सरसों तेल छोड़ के आप कोई भी चीज़ यूज कर सकते हैं। तो butter में कंजूसी ना करें, अच्छा से लगाएं, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और इस तरीके से हम इसमें सारे रख देंगे इस तरीके से, और थोड़ा थोड़ा हाथों से दबा देंगे ताकि अंदर तक वो चिपक जाए। इसी तरीके से सारे हम कर लेते हैं। तो सारे मैंने रेडी कर लिया, एक बार में सात पीस ही जाएंगे इसमें। अब हम क्या करेंगे, जो हमने topping बनाया है वो इसके अंदर रख देंगे इस तरीके से। आप चाहें तो इसमें छो जो हमने रोटी बेली थी उस पर फोक से थोड़ा सा छेद भी कर सकते हैं, लेकिन इसके बगैर भी चलेगा। जैसे नॉर्मल हम पिज़्ज़ा का बेस बनाते हैं ना, वैसा बेस बन के तैयार हो जाएगा। अगर आप छेद करना चाहें तो आप छेद भी कर सकते हैं कि ये फूले ना, लेकिन ये फूलेगा नहीं। अब मैं करना भूल गई, अगर आपको करना है तो आप कर सकते हैं। तो चलिए मैंने सारा topping इसके ऊपर डाल दिया है। अब इसके ऊपर से हम डालेंगे चीज़। तो थोड़ा सा ऊपर से भी चीज़ डाल देते हैं इन सब के ऊपर, जिसे खाने में तो अच्छा लगेगा, देखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। और इसे आप अवन में भी बना सकते हैं और इसे गैस पे भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ गैस पर ही बनाऊँगी। तो इसे लो फ्लेम पर आठ से दस मिनट के लिए पकने के लिए आप रख दीजिए। फ्लेम को सबसे लास्ट वाला लो होता है उस पर ही रखें, बिल्कुल भी तेज़ ना करें, नहीं तो नीचे से ये जल जाएगा और फिर हमारा पिज़्ज़ा ख़राब हो जाएगा। तो चलिए इसे ढक्कन लगा देते हैं और आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देते हैं। आप चाहें तो बीच में एक दो बार चेक कर सकते हैं। तो देखिए आठ से दस मिनट लग हो चुके हैं और ये हमारा तैयार हो गया है।
कितना यमी दिख रहा है, आप देख सकते हैं। काफ़ी स्वादिष्ट लग रहा है ये और ये नीचे से भी अच्छी तरीके से पक चुका है, चीज़ भी मेल्ट हो गया है। अब ये बहुत गर्म है, थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, फिर हम इसे निकाल लेंगे। तो ये ठंडा हो गया है थोड़ा सा, अब इसे हम निकाल लेते हैं, सर्व कर लेते हैं। ये अंदर से भी, पीछे से भी अच्छी तरीके से पक चुका है, ऐसा नहीं कि ये कच्चा है। आप इसे ऐसे भी खाइए, सॉस के साथ खाइए, बच्चों को काफ़ी पसंद आएगा। एक बार ज़रूर ट्राई करें आप। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें। और आप इसी तरह मुझे सपोर्ट करने के लिए आप फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं।